जवलपुर जिलास्पताल विक्टोरिया में X-ray विभाग बधाली में चल रहा है इसका अनुमान इस बास से लगाया जा सकता है कि मरीजों को X-ray की कौपी WhatsApp के जरीए दी जा रही है जहां जिलास्पताल के पास X-ray निकालने के लिए उपयोग मिलाई जाने वाली X-ray फिल्म में ही नहीं है जिसके कारण मरीजों को WhatsApp के जरीए X-ray दी जा रहे है सबसे बड़ा सवाल यह है कि जिन मरीजों के पास कीपेड वाला मुबाइल फोन है उन्हें X-ray के से दिया जाएगा जब इस सम्मन में मनीश मिश्रा से पुछा गया तो उन्होंने भी इस बात को सिकार किया कि मरीजों को WhatsApp से X-ray कौपी दी जा रही है क्योंकि X-ray फिल्म उपलब्द नहीं है जिसके चलते शाषिन को पत्रचार किया गया है वहीं अभी मरीजों को WhatsApp से X-ray दी जा रहे हैं जिससे कही न कहीं जिला अस्पताल में आने वाले वो मरीज खासे परेशान हो रहे हैं जिनके पास कीपेट फोन हैं जिसके चलते ऐसे मरीजों को रुपाई खर्च करके प्राइविट अस्पतालों में X-ray करवाने पड़ रहे हैं कि एक्सरे फिल्म जो है वो शाषन वारा प्रदाई की जाती है जिसका उन्होंने पत्र हमें दिया कि हमने शाषन को लेखा है शीग्रती शीख अपेक्षा है कि शाषन से पैसा आएगा और फिल्म या फिल्म में आएंगी तो हम इसको घर्जियों को दे पाएं आएंगी है सर ऐसरे वाटस आप तो कर जाए जैसा जिनके पास की पैक मोबाईड उब उनको पीर कैसे बिपाई निमoca निस्चित रूप से थोड़ा सा कश्ट परत् तो है। जिसके पास keypad mobile वो कैसे ले जाए है पर प्राया प्राया लोगों के पास आप smart रहते ही हैं आम तोर पर रहते हैं नहीं रहते हैं जिनको उनके लिए तकलीफ तो है तो कि उसका कोई दूसरा विकल्प तो नहीं है तो चाहिए ही और जो अब देखना होगा कि जिला प्रशासन उक्त समस्या का निवारत कर पाता है या नहीं या यूँ ही पिडितों को सरकारी की जगह प्रायवेट अस्पताल में एक्सरे करवाने होंगे प्रेव रिपोर्ट खबर MPCG